हेलो दोस्तों, Amit Thinks यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम PHP 7.4.12 जो करंट वर्जन है उसको डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं Windows 10 पे। उसके लिए ये रही स्टेप्स। सबसे पहले देखिए करंट वर्जन है 7.4.12 जो हमारा 29 अक्टूबर को आया है 2020। सबसे पहले हम डाउनलोड करेंगे PHP, फिर पाथ सेट करेंगे, फिर चेक भी करेंगे कि हमने सही से इंस्टॉल किया है कि नहीं। सबसे पहले डाउनलोड करते हैं। ब्राउज़र पे जाइए, हम क्रोम यूज़ कर रहे हैं, आप कोई भी ब्राउज़र यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे गूगल पे लिखिए PHP, एंटर प्रेस कीजिए। एंटर प्रेस करते देखिए ऑफिशियल वेबसाइट आ गई php.net, क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही देखिए 7.4.12 रिलीज हो गया है। डाउनलोड पे क्लिक करते हैं। डाउनलोड पे क्लिक करते ही हमें विंडोज़ पे डाउनलोड करना है, Windows 10 पे, तो हम विंडोज़ डाउनलोड्स पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देखिए 7.4.12 वर्जन के आगे डाउनलोडर्स। यहाँ पे x64 के लिए लिखा है, तो हम 64 bit पे कर रहे हैं तो हम यही यूज़ करेंगे। यहाँ पे नॉन थ्रेड सेफ वर्जन है और थ्रेड सेफ है, दोनों विजिबल है। हमेशा याद रखिए आपको थ्रेड सेफ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये रही जिप फाइल, यही डाउनलोड करनी है 24 MB की। इस पर क्लिक करते हैं डाउनलोड करने के लिए। ये देखिए डाउनलोड स्टार्ट हो गया, यहाँ पे डाउनलोड कंप्लीट हो गया है। ये जिप फाइल है, इस पर क्लिक करते हैं शो इन फोल्डर में। ये हमारा ब्राउजर से हुआ है तो डाउनलोड्स फोल्डर में जाएगा। शो इन फोल्डर पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे देखिए डाउनलोड्स फोल्डर में आ गया है। अब ये रही इसकी जिप फाइल, इसको एक्सट्रैक्ट करते हैं। यहाँ पे राइट क्लिक एक्सट्रैक्ट ऑल, यहाँ पे एक्सट्रैक्ट पे क्लिक कीजिए। दोस्तों देखिए एक्सट्रैक्ट हो गया। ये रहा हमारा डाउनलोड्स फोल्डर में। यहाँ पे राइट क्लिक करके रीनेम कर लेते हैं इसको पहले PHP 7.4.12। अब राइट क्लिक कीजिए, कॉपी करते हैं इसको, सी ड्राइव में जाइए, प्रोग्राम फाइल्स और यहाँ पेस्ट कर दीजिए, एक्सेस दे दीजिए कंटिन्यू पे क्लिक करके। अब देखिए डाउनलोड कर लिया हमने php.net साइट से। अब यहाँ पाथ सेट करते हैं, मिनिमाइज कीजिए, स्टार्ट पे जाइए, यहाँ पे लिखिए वेरिएबल, एनवायरनमेंट वेरिएबल सेट करना है, इस पे क्लिक कीजिए, edit the system environment variables. याद रखिएगा इसी पे क्लिक करना है कंट्रोल पैनल वाले पे। क्लिक करते ही सिस्टम प्रॉपर्टीज आ गई। अंडर एडवांस टैब में एनवायरनमेंट वेरिएबल पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे एनवायरनमेंट वेरिएबल्स आ गए। ये अमित यूजर के लिए, ये सारे यूजर्स के लिए, हम सारे यूजर्स के लिए करेंगे। तो सिस्टम वेरिएबल्स में जाइए, यहाँ पाथ लिखा होगा, डबल क्लिक कीजिए सेट करने के लिए।
यहाँ पे देखिए सारे एनवायरनमेंट वेरिएबल्स आ गए। यहाँ पे न्यू पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे पाथ सेट करना है, कौन सा पाथ, वही जहाँ पे हमने इंस्टॉल किया था, ये रहा। ओपन कीजिए, इस पाथ को कॉपी कर लीजिए, बस यही वाला पाथ है, इसको न्यू पे क्लिक करके यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। बस पेस्ट कर दिया हमने। ओके पे क्लिक कीजिए, ओके पे, और आखिरी ओके पे सेव करने के लिए। अब देखिए दो स्टेप्स हो गए, इंस्टॉल हो गया है। अब चेक भी कर लेते हैं कि सही से इंस्टॉल हुआ है कि नहीं। वेरीफाई करने के लिए स्टार्ट पे जाइए, CMD लिखिए, क्लिक कीजिए कमांड प्रॉम्प्ट पे, हमारा कमांड प्रॉम्प्ट आ गया। यहाँ पे कमांड लिखिए PHP hyphen V, V का मतलब वर्जन हुआ यहाँ पे। अब एंटर प्रेस करके देखते हैं क्या आएगा। दोस्तों देखिए अगर आपका ये आ गया मतलब आपने सही से सेटअप कर लिया PHP को अपने Windows 10 ऑपरेटिंग सिस्टम पे 64 bit पे। यहाँ वर्जन लिख के 7.4.12। तो दोस्तों हमने इस वीडियो में देखा कि कैसे हम PHP को डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं Windows 10 पे। 7.4.12 करंट वर्जन है। सबसे पहले हमने डाउनलोड किया php.net website से। कौन सा वर्जन था आपको याद होगा, थ्रेड सेव। उसके बाद हमने पाथ सेट किया, फिर हमने वेरीफाई भी किया कि सही से इंस्टॉल किया है कि नहीं। तो दोस्तों धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल Amit Thinks को ज़रूर Subscribe कीजिए। अगर ये वीडियो आपको इंग्लिश में देखनी है तो हमने नीचे लिंक भी डाला है, जिससे आप ये वीडियो इंग्लिश लैंग्वेज में देख के अपने सिस्टम पे PHP 7 को इंस्टॉल कर सकते हैं।